जवान सुरक्षित है, ना पुलिस कर्मचारी सुरक्षित है, ना महिला सुरक्षित है, ना बच्चे सुरक्षित है। और प्रधानमंत्री MODI जी अपने अपने ही वाह में मस्त हैं। अब स्वयं के छवि को लेकर वो मग्न है। वो अपनी छवि के माया जाल में ऐसे फंस चुके हैं कि देश की वास्तविक स्थिति उनको दिखाई नहीं दे रही। मुख्यमंत्री बार बार कहते हैं कि मेरी बात गृह मंत्री से हुई, मेरी बात गृह मंत्री से हुई। प्रधानमंत्री जी, आप क्या कर रहे हैं? देश ने आपको प्रधानमंत्री क्यों बनाया है? सिर्फ प्रचार के लिए, सिर्फ ट्रेनों का उद्घाटन करने के लिए? जहाँ पे देश का एक हिस्सा जल रहा है, उस पे क्या आपकी कोई जिम्मेवारी नहीं बनती? क्या वो काम आपका नहीं? उनके लिए शायद मणिपुर है ही नहीं। जैसे वो हाथ के इशारों से अगर उनके कैमरा फ्रेम में कोई आता है उसको हटा देते हैं, शायद ऐसे ही उन्होंने कोई मानसिक इशारा अपने मन को दिया है कि वो मणिपुर के लोगों की आंसू, बच्चों का गुस्सा, महिलाओं का गुस्सा, लोगों पर जो अत्याचार हो रहा है उसको देख ही नहीं पा रहे, पूरी तरीके से नजरअंदाज कर रखा है। देश के प्रधानमंत्री जिन्होंने आज अपनी पीठ मणिपुर को दिखा दी। और जब पत्रकार सच्चाई दिखाना चाहता है तो पत्रकारों पे एफआईआर। इंटरनेट में थोड़ा बहुत सच्चाई जो निकला, दोबारा इंटरनेट बंद पांच दिन के लिए। कब तक चलेगा? प्रधानमंत्री MODI जी, मणिपुर और देश को अपना पीठ दिखाना बंद करिए। ये अफसोस की बात है कि प्रधानमंत्री MODI जी खुद में इतना मग्न है कि वो उनको अपने अलावा ना कुछ दिखता है ना कुछ याद आता है। नमस्कार दोस्तों, आज इस प्रेस वार्तालाप में मेरे साथ जुड़े हुए हैं आदरणीय विनीत पुनिया जी, और आज बहुत दुख के साथ हम अपनी बात मणिपुर पर रखना चाहते हैं। पिछले कुछ दिनों में हमें पता चला है कि दो मासूम युवाओं को किस अमानवीय प्रकार से अपहरण किया गया, मारा गया और उनके शव के जो चित्र सामाजिक माध्यम में सबने देखे हैं वो दिल को दहलाने वाले चित्र हैं। तो हम सबसे पहले इन दो मासूम युवाओं के परिवारों के प्रति CONGRESS पार्टी अपनी संवेदना व्यक्त करती है। हम इंसाफ की मांग करते हैं और जिस अमानवीयता से इन दोनों को मारा गया, हम चाहते हैं कि अपराधियों को जल्द से जल्द पकड़ा जाए और उन पर ठोस कार्रवाई सरकार करे।
ऐसे माहौल में मणिपुर के छात्र विरोध कर रहे हैं, सड़क पे आए हैं और उनके दर्द और उनके आक्रोश को CONGRESS पार्टी समझती है और इस दुख की घड़ी में हम मणिपुर के छात्रों के साथ खड़े हैं, मणिपुर के माताओं और पिताओं के साथ, मणिपुर के शिक्षक समाज के साथ, हर नागरिक के साथ आज CONGRESS पार्टी खड़ी है इस दुख की घड़ी में। क्योंकि ये बात मैंने पहले भी की है कि मणिपुर हमारे देश के किसी कोने का हिस्सा नहीं, मणिपुर हमारा देश है, मणिपुर भारत है, भारत मणिपुर है। और मणिपुर में जो दर्द और दहशत फैल, फैली हुई है, वो दर्द और दहशत आज पूरा भारत महसूस कर रहा है। और ऐसे वक्त में जब मणिपुर के छात्र विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, उन पर किस प्रकार से सरकार पुलिस कर्मचारियों के द्वारा लाठी बरसा रही है, टीयर गैस और आँसू गैस और विभिन्न प्रकार के जो नॉइज बॉम्ब्स का जिस प्रकार का उन्होंने सरकार ने प्रयोग किया है, जो अग्रेशन वहाँ की सरकार ने मणिपुर के छात्रों को दबाने के लिए जो अग्रेशन जो दिखाया है, उसकी CONGRESS पार्टी निंदा करती है। बच्चों को तो बचा नहीं पाए और आज उन मासूम छात्रों पर जो डर के मारे आज सड़क पे आए हैं इंसाफ की गुहार लेकर, आज उन पर केंद्रीय शासित जो कर्मचारी है, पुलिस कर्मचारी, जिस प्रकार का बर्ताव किया जा रहा है महिलाओं पर, बच्चियों पर, आज बहुत से बच्चे हॉस्पिटल में हैं, तो इस प्रकार का व्यवहार का हम निंदा करते हैं और निंदा करते हैं देश के प्रधानमंत्री, जिन्होंने आज अपनी पीठ मणिपुर को दिखा दी है।
ये क्रूर व्यवहार शायद भारत के इतिहास में इससे पहले ना कभी हमने देखा, ना इसके बाद कभी हम देखेंगे। तीन मई 2023 से लगभग पाँच महीने पहले मणिपुर में हिंसा का माहौल प्रारंभ हुआ और इस विगत पाँच महीनों में आज तक भी प्रधानमंत्री MODI जी मणिपुर जाने का निर्णय नहीं लिया। उनके लिए शायद मणिपुर है ही नहीं। जैसे वो हाथ के इशारों से अगर उनके कैमरा फ्रेम में कोई आता है उसको हटा देते हैं, शायद ऐसे ही उन्होंने कोई मानसिक इशारा अपने मन को दिया है कि वो मणिपुर के लोगों की आँसू, बच्चों का गुस्सा, महिलाओं का गुस्सा, लोगों पर जो अत्याचार हो रहा है उसको देख ही नहीं पा रहे, पूरी तरीके से नजरअंदाज कर रखा है। हम तो जानना चाहेंगे कि गृह मंत्री ने कहा था कि वो बार-बार मणिपुर जाएँगे, मणिपुर में जाकर वो सिचुएशन को संभालेंगे, लेकिन आज भी वो मणिपुर जा नहीं पा रहे। हम पूछना चाहते हैं कि प्रधानमंत्री MODI जी, क्या आपने एक बार भी मुख्यमंत्री बीरेन्द्र सिंह से कोई बात की? नैतिक जिम्मेवारी लेने की कोई बात क्या प्रधानमंत्री ने की है? क्योंकि बार-बार हमें मीडिया के सूत्रों से पता चलता है कि जो भी अगर बातचीत हुई है तो गृह मंत्री और मुख्यमंत्री के बीच में हो, हो रही है। मुख्यमंत्री बार-बार कहते हैं कि मेरी बात गृह मंत्री से हुई, मेरी बात गृह मंत्री से हुई। तो हम तो ये जानना चाहते हैं कि प्रधानमंत्री जी आप क्या कर रहे हैं? देश ने आपको प्रधानमंत्री क्यों बनाया है? सिर्फ प्रचार के लिए, सिर्फ ट्रेनों का उद्घाटन करने के लिए? जहाँ पे देश का एक हिस्सा जल रहा है उस पे क्या आपकी कोई जिम्मेवारी नहीं बनती? क्या वो काम आपका नहीं? तो प्रधानमंत्री से हम जानना चाहेंगे कि पिछले पाँच महीनों में कितने बार उन्होंने स्वयं मणिपुर के मुख्यमंत्री से बात की। हम तो जानना चाहेंगे कि और कितना सबूत प्रधानमंत्री को चाहिए कि मणिपुर के मुख्यमंत्री को अपने पद से इस्तीफा देने का आदेश प्रधानमंत्री दे, और कितना समय चाहिए प्रधानमंत्री को, और कितना सबूत चाहिए, और कितना प्रमाण चाहिए कि किस प्रकार से मणिपुर की सरकार, मणिपुर की मुख्यमंत्री विफल रहे बच्चों को बचाने के लिए, महिलाओं को बचाने के लिए।
हमने देखा कि मई महीने में कैसे महिलाओं को बचा नहीं पाए। ये बच्चे जुलाई में इनका अपहरण हुआ, जुलाई में इनको नहीं बचा पाए। पिछले कुछ हफ्तों में हमने ये भी जाना कि आप बच्चों को छोड़िए, महिलाओं को छोड़िए, आज तो आर्मी का जवान भी सुरक्षित नहीं है। एक आर्मी के जवान को अपहरण कर कर उसको मारा गया। एक सर तो कॉम 41 इयर्स के, जब उन्होंने लीव पे थे अपने परिवार के साथ, तो उसको किसी ने अपहरण करके एक गाड़ी में ले जाकर उनकी हत्या कर दी। आर्मी का जवान के साथ साथ हमने ये भी जाना कि एक पुलिस इंस्पेक्टर को आज वो भी सुरक्षित नहीं है। एक पुलिस इंस्पेक्टर को एक स्नाइपर के द्वारा उसको मारा जाता है। ये स्थिति है मणिपुर की। तो ना जवान सुरक्षित है, ना पुलिस कर्मचारी सुरक्षित है, ना महिला सुरक्षित है, ना बच्चे सुरक्षित है। और प्रधानमंत्री MODI जी अपने अपने ही वाहवाह में मस्त हैं। अब स्वयं के छवि को लेकर वो मग्न है। वो अपनी छवि के माया जाल में ऐसे फंस चुके हैं कि देश की वास्तविक स्थिति उनको दिखाई नहीं दे रही। हम तो अभी भी अपेक्षा करते हैं कि प्रधानमंत्री जी आप नेतृत्व लीजिए। ऑल पार्टी डेलीगेशन का प्रस्ताव आज भी हमारे तरफ से है कि सारे पार्टियों को बुलाकर एक रास्ता हम निकालें। लोगों के बीच में जो एक दरार आज पैदा हो चुकी है मणिपुर में, एक एलओसी जैसा वातावरण कि इस पार एक समुदाय, उस पार दूसरा समुदाय और बीच में एक बफर जोन, और दोनों तरफ दोनों समुदाय के बच्चों ने हाथ में बंदूक लिए हुए हैं। जो उम्र किताब और कलम पकड़ने का उम्र होता है, आज किताब और कलम को छोड़कर अपने हाथों में ए के फोर्टी सेवन लेकर वो घूम रहे। बम फेंका जा रहा है, मोटर फेंका जा रहा है, स्नाइपर राइफल का इस्तेमाल हो रहा है। ऐसा एक वा-, वातावरण चल रहा है और कब खत्म होगा इसका कोई अंदाजा नहीं। और जब पत्रकार सच्चाई दिखाना चाहता है तो पत्रकारों पे एफआईआर। इंटरनेट में थोड़ा बहुत सच्चाई जो निकला, दोबारा इंटरनेट बंद पांच दिन के लिए। तो कब तक चलेगा? तो हमारी राय स्पष्ट है, प्रधानमंत्री MODI जी मणिपुर और देश को अपना पीठ दिखाना बंद करिए।
सामना करिए इस चुनौती का। ऑल पार्टी डेलीगेशन का प्रस्ताव हम आगे बढ़ा रहे हैं। लोगों के हाथों में आज भी लगभग 4000 सोफिस्टिकेटेड वेपन्स हैं। आज भी तनाव का माहौल है। इसको खत्म करना हमारा सामूहिक दायित्व है। हम अपेक्षा करते हैं भाजपा और आरएसएस से कि वो अपनी नफरत की राजनीति को खत्म करेंगे। जिस नफरत की राजनीति ने आज मणिपुर में दो मणिपुर का जन्म दे दिया है, जिस नफरत की राजनीति के कारण आज मणिपुर में बंटवारा हुआ है और कल को जाके मणिपुर में जो हो रहा है वो देश के किसी भी कोने में हो सकता है और हो भी रहा है। तो आप लोग यही कहना चाहते हैं कि बस अब बहुत हो गया, बहुत हो गया नफरत की राजनीति, बहुत हो गया एक व्यक्ति की, विशेष व्यक्ति की छवि का प्रचार, एक विशेष दल के राजनीति का लोगों पर बुरा प्रभाव। लोग आज परिवर्तन चाहते हैं, बदलाव चाहते हैं, शांति चाहते हैं और इसी शांति के गुहार को आज राहुल गांधी जी देश के हर कोने में लेके जा रहे हैं। इसी शांति के गुहार को लेकर आज हमारे पार्टी के सारे बड़े नेतागण, चाहे वो CONGRESS हमारे अध्यक्ष क्यों ना हो, आदरणीय खड़गे साहब, प्रियंका गांधी जी, सभी ने अपनी चिंता व्यक्त की है। राहुल गांधी जी ने। तो हम तो यही चाहते हैं और लोग भी यही चाहते हैं कि इस नफरत के बाजार में CONGRESS पार्टी की और INDIA अलायंस की मोहब्बत की दुकान देश के हर कोने में, हर राजधानी में, हर गांव में, हर शहर में खुले और बंद करे इस नफरत और घृणा की जहरीली राजनीति को। तो मैं दोबारा जो हमारे दो वो मासूम बच्चे जिनका इतनी क्रूरता से हत्या किया गया, फिजाम हेमजीत 20 साल की आयु और हिजाम लिंग तोंगाम्बी जो 17 साल की थी, इन दोनों के परिवारों के प्रति अपनी गंभीर संवेदना प्रकट करते हुए इनके हत्यारों को जल्द से जल्द कानून के सामने खड़ा करें और प्रधानमंत्री MODI जी मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह को अपने पद से इस्तीफा देने का आदेश दें। ये बात आज हम आपके सामने संवाद मेल में प्रेस वार्तालाप में रखना चाहते थे।
गौरव जी, अभी थोड़ी देर पहले ही मुख्यमंत्री निवास के बाहर जबरदस्त विरोध प्रदर्शन देखने को मिला है। टीयर गैस चलानी पड़ी इन दो छात्रों की मौत के मामले में। तमाम बातें कही जा चुकी हैं, लगातार CONGRESS मांग कर रही है, राजनीतिक दल भी गए। अब ऐसी स्थिति में लोगों के कम से कम आने वाले समय में जान माल का नुकसान न सहना पड़े, इसके लिए क्या कोशिशें की जानी चाहिए? क्योंकि न्यायिक प्रक्रिया निभाई जा रही है, लेकिन सब कुछ खत्म होने के बाद जब काफी लोगों ने नुकसान सह लिया है।
देखिए, हम बार-बार ये कह रहे हैं, प्रस्ताव दे रहे हैं कि सारे दल हम सब मिलकर राजनीतिक रूप से हम लोगों के बीच में कैसे शांति और अमन ला सकते हैं, उसके लिए हम आगे बढ़े। लोकतंत्र में जिम्मेवारी एक बहुत अहम मुद्दा होता है। Accountability is a very important thing. तो जो अकाउंटेबिलिटी नहीं दिखाई दे रही राज्य सरकार की तरफ से, मुख्यमंत्री को आज भी बहाल रखा है, इसकी, इस रवैये में हम बदलाव चाहते हैं। और ये जो एक हो, हो इसलिए रहा है क्योंकि एक नफरत की RAJNITI है जिन, जिस, जिसने लोगों के मन को प्रदूषित कर दिया है। और ये, ये नफरत की RAJNITI जब तक जीवित रहेगी, आज जो मणिपुर में हो रहा है वो देश के किसी दूसरे कोने में भी फैल सकता है। तो इसलिए हमको सतर्क रहना है, इसको खत्म करना है। और इसीलिए बार-बार CONGRESS पार्टी मोहब्बत को लेकर, अमन को लेकर जो बात उठाती है, ये संदेश देश के हर कोने में लेके जाना है।
So, so you've said that, uh, both the center and the state have failed, uh, with respect to Manipur. Uh, do you think, uh, that, uh, President's rule should be imposed? Because earlier Congress has demanded that, uh, had demanded earlier that President's rule be imposed in the state.
The Congress party has always demanded for the chief minister to be removed. First, take that step. The Congress party has always demanded for the Prime Minister to visit Manipur. Second, take that step. The Congress party has always demanded that an all-party delegation needs to come together to work together. That's been our three steps. We've appealed for people to people to return their arms and start a process of healing. That's been our step. Rahul Gandhi ji has himself visited As he's often remarked, and he remarked recently in a conclave in Delhi, that what he saw in Manipur, he has not seen in his last 20, 25 years of politics, where a state has been so brutally divided on the basis of ethnicity. But it's unfortunate that the Prime Minister continues to show his back to the people of Manipur. He has turned his back to this issue. He is immersed in his self-glorification, and he needs to come out of that and face reality.
Gogoi ji, विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा है कि वहाँ के जो हालात है उसके लिए प्रवासी जिम्मेदार हैं और जो तनाव है वो बहुत पहले से है और ऐसा अतीत में भी रहा है।
वि-, विदेश मंत्री कभी-कभी स्वदेश में भी थोड़ा घूमे, मणिपुर में जाएँ।
हेलो।
हम जो अपनी बात रखते हैं, हम जमीन पर जाकर अपनी बात रखते हैं। विदेश मंत्री अपनी बयान हमेशा किसी कॉन्फ्रेंस या समिट में ही देते हैं। जमीन पे जाएँ, माहौल को जाँच करिए, माहौल को परखिए, और शायद मुझे लगता है कि उनके अगर वो जमीन पे जाएँ तो वो भी अपना जो राय है वो बदलेंगे।
इस विषय से अलग भी सवाल लेंगे क्या?
हाँ, एक मिनट, एक। हाँ, गोगोई जी, CONGRESS पार्टी की तरफ से बार बार ये डिमांड हो रहा है कि he should be sacked, the chief minister should be sacked, और भी आपकी जो कुछ भी डिमांड्स है, लेकिन जो है जो रूलिंग पार्टी है या प्राइम मिनिस्टर है वो आपकी किसी बात को खातिर में नहीं ला रहे हैं। तो अब आपके पास दूसरा ऑप्शन क्या है? आप तो सिर्फ यहाँ से सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, only this option available to you और you have some other options for that?
देखिए, मैं तो आपके सामने भी आया हूँ और मैं सदन के पटल पे भी हमने सारे INDIA अलायंस ने इस सरकार के खिलाफ एक अविश्वास प्रस्ताव भी हमने लाया। अविश्वास प्रस्ताव के अंत में प्रधानमंत्री MODI जी ने अपने जवाब में कहा कि शांति कम समय के अंदर मणिपुर में वापस आ जाएगी। आज प्रधानमंत्री को दोबारा देश को संबोधित करने की जरूरी हम समझते हैं और वो हमको दोबारा बताएँ कि और कितना इंतजार करना पड़ेगा, ये हमारी मांग है।
गौरव जी, थोड़ा विषय से अलग सवाल है मेरा। कल खबर ऐसे ही उड़ती उड़ती आई थी, लेकिन भारतीय की राहुल गांधी उत्तर प्रदेश में कई मंदिरों का दर्शन कर सकते हैं। बीजेपी ने आज पलटवार किया है कि जब भी चुनाव आता है राहुल गांधी मंदिरों के दर्शन करने की योजना बनाने लगते हैं। क्या प्रतिक्रिया है आपकी? हाँ।
इस तरह की भी कल खबर आई थी कि राहुल गांधी जो हैं अयोध्या जा सकते हैं, वहां पर राम मंदिर में दर्शन कर, दर्शन कर सकते हैं, वहां पर पुजारी की बाइट वहां से आई थी, इस पर क्या आप कहेंगे?
देखिए, भगवान के प्रति जब सच्ची श्रद्धा होती है तो किसी राजनीतिक दल की अनुमति की जरूरत हम नहीं समझते। मुझे बस इतना ही कहना है। उस प्रोग्राम के कार्य जो आप वो उत्तर प्रदेश के जो CONGRESS कमेटी वो आपको बताएंगे, पर जो मूल सवाल है कि एक भाजपा पर हमारा क्या प्रतिक्रिया है, तो हम यही कहता, कहना चाहते हैं कि जब धर्म के प्रति हमें हमारी सच्ची श्रद्धा होती है तो किसी राजनीतिक दल की विचार या राजनीतिक दल की अनुमति की जरूरत हम क्या भारतीय, भारत के किसी नागरिक को जरूरत नहीं समझ, आ, को नहीं लगती।
गौरव जी, आप राजस्थान में स्क्रीनिंग कमेटी के चेयरमैन भी हैं। राजस्थान में बीजेपी ने जैसे मध्य प्रदेश में अपनी सूची जारी कर दी है, तो राजस्थान में जो आप लोग तैयारी कर रहे हैं, क्या उसमें सिटिंग गेटिंग का फॉर्मूला ही होगा, सभी विधायकों को टिकट मिल जाएंगे, या फिर विनेबिलिटी एक मेन फैक्टर होगा?
मैं आपको यहीं पे बता दूं सब कुछ। देखिए, मैं बार-बार यही कहना चाहता हूं, एक ही फॉर्मूला है। हर हर विधानसभा में चुनाव में अलग-अलग फॉर्मूला अलग-अलग स्क्रीनिंग कमेटी करती है। हमारा फॉर्मूला एक ही है, विनेबिलिटी। और इसी फॉर्मूला के साथ हम सीट बाय सीट हम मूल्यांकन कर रहे हैं। और मैं लगभग दो बार होके भी आया हूं, मैं काफ़ी संतुष्ट हूं और मुझे लगता है कि आने वाले समय में हमारी स्थिति और भी अच्छी होने जा रही है।
गौरव जी, गौरव जी, मध्य प्रदेश में जो बीजेपी की लिस्ट आई उसमें केंद्रीय मंत्रियों समेत सांसदों तक को विधानसभा का चुनाव लड़ने के लिए उतार दिया गया है और इस बीच में कैलाश विजयवर्गीय कह रहे हैं कि मैं तो चुनाव लड़ने की स्थिति में नहीं हूं, क्या मैं लोगों से वोट मांगने जाऊं? तो बीजेपी की इस रणनीति को आप कैसे देखते हैं और इस तरह के बयान जो कैलाश विजयवर्गीय दे रहे हैं, यानी जिनको टिकट मिला वो भी नाखुश है, जिनको नहीं मिला वो भी नाखुश है।
वो उनके दल के असमंजस को दर्शाता है कि केंद्रीय बीजेपी और राज्य बीजेपी में कोई संपर्क ही नहीं है, कोई संवाद ही नहीं है।
हमारे पार्टी की संस्कृति होती है कि हम अपने राज्य के नेताओं को महत्व देते हैं, उनकी राय लेते हैं, अनुमति, उनके विचार लेते हैं, उनके परामर्श लेते हैं और उनके साथ हम मिलकर काम करते हैं। और ये वहाँ का मध्य प्रदेश में दिखाता है कि दाएँ हाथ बाएँ हाथ के बीच में कोई वार्तालाप नहीं, केंद्र और राज्य भाजपा के बीच में पूरी तरह प्रकार से एक दरार आ चुकी है और यही उनको आने वाले सभी राज्यों के निर्वाचन में एक बुरा प्रभाव झेलना पड़ेगा इस कारण से।
गोगोई जी, एक सवाल है कि जब ये उत्तर प्रदेश के संबंध में एक
I think Sunil had asked something.
Sir, ये
एक second.
Sir, in, coming to Rajasthan again, back again, the fact that the BJP is not projecting any a particular person, in this case Vasundhara, as the uh, chief minister, is there an attempt to reach out uh, to uh, you know, the disgruntled uh, BJP leaders?
The only attempt is that we have a few more weeks till the model code of uh, conduct is uh, announced. And in that time, we have to maximize our work in terms of our government. We, there's uh, a few weeks left. We want to uh, focus on the Mission 2030. The Chief Minister is embarking on a nine-day tour. So we are only focusing on our, on our, uh, what, what we need to do. And uh, as I said, uh, in the days and weeks to come, I expect the result to become even more favorable for the Congress party.
Gogoi जी, एक
We are only focusing on what we have to do.
Gogoi जी, एक सवाल है कि उत्तर प्रदेश से संबंधित अभी रबी की फसल का कार्यक्रम शुरू होने वाला है, तो अभी से उत्तर प्रदेश के अंदर ये खबरें आने लगी हैं कि फर्टिलाइजर एकदम ब्लैकआउट होने लगा है।
कौन है ना?
इस पर CONGRESS पार्टी क्या कहेगी?
देखिए, मैं आ, आपने एक अहम मुद्दा उठाया है। मुझे लगता है कि इस पर मैं उत्तर प्रदेश की CONGRESS कमेटी और जो हमारे प्रभारी हैं उत्तर प्रदेश के, उनके साथ और मैं जानकारी लेने के बाद मैं इस संदर्भ में आपको ये बात रखना चाहूँगा।
गौरव जी, दो सवाल है। एक, प्रधानमंत्री आज गुजरात में थे, उन्होंने वहाँ पर बयान दिया है और उन्होंने कहा कि दुनिया भर में गुजरात को बदनाम करने की कोशिश की गई और ये कोशिश की गई कि गुजरात कभी अपने पैरों पर खड़ा नहीं हो पाएगा, लेकिन मैंने संकल्प लिया कि चाहे जैसी भी परिस्थिति हो गुजरात को उससे निकालूँगा। इस पर एक आपका जवाब चाहूँगा और एक, एक इसके बाद एक और सवाल है।
देखिए,
इसी से इसी से जुड़ा हुआ, गुजरात से जुड़ा हुआ एक सवाल और है।
प्रधानमंत्री MODI ने ये भी कहा कि गुजरात गोधरा, जो भी हिंसा हुई गोधरा में, पूरा गुजरात जल रहा था, उस समय मुख्यमंत्री के तौर पर उनका अनुभव बहुत कम था, लेकिन एजेंडा फैलाने वाले लोग उस समय भी एजेंडा फैला रहे थे और अपने हिसाब से स्थितियों का आकलन कर रहे थे। इन दोनों सवालों पर आपकी प्रतिक्रिया।
MODI सर, इसी से जुड़ी एक लाइन है, पीएम ने जो बोला है, उन्होंने बोला है कि वाइब्रेंट गुजरात का प्रोग्राम था और इन्वेस्टर्स जो गुजरात आते थे उनको धमकाया जाता था कि वो गुजरात में निवेश ना करें ताकि गुजरात तरक्की ना कर पाए।
यार मैं ये अफसोस की बात है कि प्रधानमंत्री MODI जी खुद में इतना मग्न है कि वो उनको अपने अलावा ना कुछ दिखता है ना कुछ याद आता है। गुजरात का अगर मैं कहूं, अगर कोई सबसे बड़ा ब्रांड एम्बेसडर है तो वो महात्मा गांधी जी थे, जिन्होंने पूरे देश में सत्य की बात फैलाई, प्रकाशित की और दे पूरे दुनिया को सत्य के रास्ते पर चलने की साहस दी। तो इसीलिए और तभी से पूरी दुनिया गुजरात को जानती है, पोरबंदर को जानती है। तो यही MODI जी की जो मोह, मोह में, मोह जाल में फंसे हुए हैं, खुद के मोह जाल में जो फंसे हुए हैं, उसी का ये प्रमाण है। गुजरात का इतिहास पहले से ही जो वहां के जो उद्योगपति हैं, अगर इतिहास में जाइए गुजरात, क्योंकि वो समुद्र के तट पे है, तो वहां पर पूरा जो एक भारत के इतिहास में गुजरात हमेशा वहां के लोग समुद्र के रास्ते को इस्तेमाल करते हुए अपना कारोबार पूरी दुनिया में ले जाते थे। दुनिया भर का सामान इतिहास में आप जाइए तो गुजरात के तट पे आता था और भारत का सामान गुजरात के तट के द्वारा पूरे दुनिया में जाता था। तो मैं तो यही चाहूंगा कि MODI जी, आप व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर मत बनिए, आप देश के प्रधानमंत्री हैं और गुजरात की इतिहास, गुजरात की सच्चाई को धूमिल करने की कोशिश आप मत करिए।
सर, एक, एक और एक, एक हाँ, बस एक लास्ट एक आपका रिएक्शन चाहूंगा सर। INDIA गठबंधन को लेकर के सवाल है। आ, मुंबई वाली बैठक में ये कहा गया था कि जल्द से जल्द सीट शेयरिंग पर बात कर ली जाएगी। अब सोर्स ये इंडिकेट कर रहे हैं कि इसको लेकर आपसी सहमति नहीं बन पा रही है पार्टियों में और अब ये कहा जा रहा है कि पाँच राज्यों के चुनाव के बाद इस पर बात होगी। तो ये जो नया अपडेट है कि सीटों को लेकर बात नहीं हो पा रही INDIA पार्टीज के में, इस पर CONGRESS क्या कहेगी?
दे,
ए भाई एक बार जवाब देने दो प्लीज।
देखिए, दो दो अलायंस है देश के सामने, एक INDIA अलायंस और एक एनडीए अलायंस। एनडीए में आप देख रहे हैं कि कैसे कैसे दल एनडीए को छोड़ रहे हैं और वे दल जो हाल में ही एनडीए में शामिल हुए हैं उन्हीं के विधायक आज उस दल को छोड़ रहे हैं कर्नाटक में। और उस तरफ INDIA अलायंस सारे नेतागण बातचीत करते हैं, आपस में अलग-अलग मुद्दे हैं, उन मुद्दे के साथ एकदम वो ओपनली बात करते हैं। तो अगर मैं देखूँगा कि ये जो दो अलायंस की स्थिति है, मुझे तो एनडीए एक डूबता हुआ नाव दिख रहा है और INDIA अलायंस में एक जागता हुआ सूरज की प्रकाश को हम देख पाते हैं। धन्यवाद।